बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे इस चैनल में। और आज एक ऐसा विषय जिसकी मुझे लगता है शायद उन सब लोगों को जरूरत है जिनका जन्म थोड़ा काफी पुराना है। लाइक अगर मैं बात करूं तो जैसे, हालांकि ये कभी-कभी समय हो सकता है, लेकिन अगर पुराने समय की तो हम बात करें जब शायद थोड़ा सा अपडेट नहीं थे हम लोग या लिख नहीं पाते थे अपनी जन्म कुंडली के बारे में या समय नोट नहीं हो पाता था, तो उस समय बड़ी दिक्कत होती थी कि एक्चुअल समय क्या है, कैसे पता करें। और कई लोगों के साथ तो ये स्थिति है कि उनके पास में कुछ पुरानी कुंडलियां हैं जिनके की पन्ने खाली मतलब इस तरह से फट चुके हैं या इस तरह से उनकी स्थिति हो चुकी है कि ना तो जन्म तारीख का पता चल रहा है, ना टाइम का, ना कुछ और। यानी हम अगर हमारे जन्म समय को लेकर के कंफ्यूजन में हैं कि हम कौन सी तारीख को पैदा हुए, कौन से सन को पैदा हुए और कौन से समय को, या इस प्रकार की कोई दिक्कत है, लेकिन हमारे पास यदि हमारी कुंडली मौजूद है तो एक बहुत आसान तरीके से मैं आज आपको अपनी जन्म तारीख की तरफ लेके जाने का प्रयास करूंगा और निश्चित तौर पर जन्म और समय इसके आसपास हम पहुंच जाएंगे। तो क्या है तरीका, चलिए शुरू करते हैं। मेरी वीडियो डायरेक्ट पाने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक करें और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। करने से पहले मैं एक चीज और बता दूं, ये सिर्फ एक मेथड है, यानी कि आप कैलकुलेशन, हमारे जो ग्रह हैं नौ के नौ ग्रह, उनकी जो कैलकुलेशन है, कौन कितने समय तक किस स्थिति में चलता है, कौन सी राशि में रहता है, ये सब कैलकुलेशन उसके अकॉर्डिंग निकलेगी। अब कैसे निकलेगी वो सारी चीजें, आज जो मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा वो एक ऐसे व्यक्ति का एग्जाम्पल है जिनके पास में अपनी जन्म कुंडली के सिर्फ दो पेपर थे। अब दो पेपर में एक उनके मुख्य ग्रहों की स्थितियां और उसके अंदर दूसरी कुछ नक्षत्रों के बारे में और बाकी सारी डिटेल लिखी हुई है कि कब कैसे क्या होगा। वो दोनों फोटो में भी आपको यहां दिखाऊंगा, उसी से हम पता कर लेंगे कि आखिर वास्तविक स्थिति क्या है। मैं फिर से एक बार निवेदन कर दूं, ये वीडियो आपकी जन्म तारीख या जन्म समय पता लगाने का बिल्कुल भी नहीं है कि आप सोचें कि इस वीडियो को हम देख रहे हैं तो हम पूछ लें कि हमारा जन्म समय या तारीख क्या होगा। नहीं, आपके पास यदि कुछ भी सबूत मौजूद है, कुछ भी साक्ष्य है कि यस ये मेरी कुंडली है और उसमें टाइम डेट ये सब कंफर्म नहीं हो रहा है, तो वो हम पता लगा लेंगे, बल्कि शत प्रतिशत हम हमारे सही समय और सही दिनांक के नजदीक पहुंच जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। उसके पहले ये हेडिंग लिख लेते हैं, तो आज का हमने हेडिंग लिया है अपनी पुरानी पुरानी जीर्ण शीर्ण कुंडली को पूरा सही बनाए, यानी पुरानी फट गई है या पता नहीं किस प्रकार से हम कुछ कुछ भी समझ नहीं पा रहे हैं, सिर्फ वो एक ग्रहों का चार्ट अगर हमें दिख जाए तो हम उससे बहुत कुछ पता लगा सकते हैं, बल्कि उन सारी स्थितियों पर पहुंच सकते हैं जो आज हमें जिस पूरी कुंडली की आवश्यकता है। तो चलिए मैं आपके सामने लाता हूं वो डायग्राम जिससे कि हम समझेंगे कि आखिर आज मुझे वो कुंडली का फोटो मिला तो बहुत दिनों से ये विषय कुछ लोग पूछ भी रहे थे कि हम हमारी डेट ऑफ बर्थ तक कैसे पहुंचे, और चूंकि आज वो मुझे मिल गया सब्जेक्ट तो निश्चित है उसकी कुंडली बनानी भी है और उसी कुंडली का प्रैक्टिकल मैं आपको यहां बता देता हूं ताकि आप बहुत आसानी से समझ जाएं कि यस ये हमारी कुंडली का मतलब बैक टू बैक मैथमेटिक्स के तरीके से आप पहुंच सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं सारे सब्जेक्टों में मैथ्स जो है उसकी एक बहुत बड़ी खूबी है, उसमें हर अंक या तो पूरा होगा, मतलब जो भी रिजल्ट आएगा वो बिल्कुल सटीक आएगा, यानी कि आप परफेक्टली कह सकते हैं कि इसका आंसर ये है, चाहे उसको आप रिवर्स चेक करें चाहे फॉरवर्ड चेक करें, स्थिति हमेशा एक जैसी ही मिलेगी। सिंपल सी बात है, अगर 10 को 20 से गुणा करने के लिए बोला जाए तो आंसर 200 ही आएगा, 199 या 201 आए ऐसा कभी भी संभव नहीं होता। इसलिए जन्म दिनांक एक दिन भी आगे पीछे हो जाए ये बिल्कुल असंभव है, और आपका जन्म का समय 2 घंटे से ज्यादा डिफरेंस आ जाए ये भी बिल्कुल असंभव है। क्यों? क्योंकि लग्न परिवर्तन हमारे जो सामने भी चीज आएगी उससे सब कुछ पता चल जाएगा कि यस ये स्थिति होने पर यही स्थिति बनेगी। तो देखिए हम सबसे पहले डायग्राम बना लेते हैं जो कुंडली मेरे पास में आई है, मैं फोटो भी दिखाऊंगा आपको उसकी जो एक्चुअल मुझे भेजी गई है। तो ये कुंडली डायग्राम, और अब इसके अंदर कौन सा लगन और कौन से ग्रह कहां कहां बैठे हैं वो देखिए। तो ये कुंडली भेजी गई है और यहां आप फोटो देख रहे हैं जो बिल्कुल इसके बराबर है। इससे हम क्या समझते हैं? बहुत सिंपल सी बात है, तीसरे नंबर का लग्न है और बाकी के जो ग्रह डिस्प्ले होकर के बैठे हैं वो ये हैं। ठीक है, आप उम्मीद करता हूं इससे बड़ी मुश्किल हो जाती है जब हमारे पास में सिर्फ ये स्थिति हो। और एक फोटो और देखिए जो कि इनके दूसरे पेज, इन्होंने बोला कि हमारे पास में सिर्फ दो पेज है, दूसरे पेज को आप देखिए, तो ये दूसरे पेज का फोटो देख लीजिए। उम्मीद करता हूं इसको देखकर भी आप कुछ कुछ इसमें से आइडिया लगा लेंगे कि क्या है, लेकिन सर्वप्रथम हम इसी से सारी कैलकुलेशन निकालेंगे। अब कैलकुलेशन निकालने के लिए आपको कौन से फॉर्मूले की जरूरत है, सिर्फ उस पर निगाह डालने की जरूरत है, यानी उसको याद करने की जरूरत है। तो क्या फॉर्मूला है चेक कीजिए।
तो देखते हैं ग्रहों का भ्रमण काल, क्योंकि ये सारी कैलकुलेशन इससे बहुत आसानी से भी आपको पता चल जाएगी, बल्कि चुटकियों में आप पता लगा लेंगे और एक ऐप की मदद लेंगे जिससे ये सारी चीजें बिल्कुल कैलकुलेशन से निकल जाए। तो दोस्तों, ये ग्रहों का भ्रमण काल है। सूर्यदेव 30 दिन तक एक राशि में रहते हैं, यानी अगर ये यहाँ है तो 30 दिन बाद में ये यहाँ हो जाएंगे। एक डिग्री से चलते हुए 30 डिग्री और 30 डिग्री पार करते हुए ये इस घर में चले जाएंगे। चंद्रमा सवा दो दिन में, यानी अगर ये यहाँ है तो सवा दो दिन में यहां रहेंगे और अगले ही पल जैसे सवा दो दिन पूरे होंगे ये इसमें आ जाएंगे, फिर सवा दो दिन यहां में, फिर यहां, फिर यहां, तो इस तरह से ये चलेंगे। मंगल 45 दिन और कई बार वक्री होने की स्थिति में सत्तावन दिन तक भी इनका गोचर देखा गया है। बुध 30 दिन या इससे कम, यानी सूर्य और बुध और शुक्र, इन तीनों को आप देखेंगे, इसलिए ये कुंडली में हमेशा लगभग लगभग साथ साथ में दिखते हैं। उसका कारण सिंपल सा यही है कि इनका भ्रमण काल लगभग बराबर है। कई बार एक ही घर में आपको तीनों बैठे हुए दिखाई देंगे। आप में से कई लोग होंगे जिनके सूर्य, शुक्र और बुध तीनों एक ही घर में। अगर ऐसे लोग हो तो जरूर कमेंट करें। इसके बाद आप देखें गुरु तेरह महीने लगभग गुरु का गोचर, इसलिए आप कई बार यूट्यूब पे भी देखते होंगे, मतलब जो बड़े ग्रह हैं जैसे शनि, राहु, केतु, गुरु, इनके वीडियो अक्सर बड़े खास होते हैं कि हाँ ये लोग, मतलब ये जो ग्रह हैं भ्रमण कर रहे करते हुए गोचर में बदलने वाले, क्योंकि इनके जो असर हैं दीर्घकालिक होते हैं। जबकि चंद्रमा का गोचर कोई मायने नहीं है क्योंकि वो बहुत फास्ट चलते हैं तो बहुत रिजल्ट भी उनके बहुत फास्ट ही आते हैं। बाकी और भी ग्रह हैं, जैसे शनि की बात करते हैं तो ये 30 महीने लगभग सबसे ज्यादा लॉन्गेस्ट जो टाइम है वो यही लगाते हैं। इसीलिए इनकी शनि की साढ़े साती, ढैया, शनि की दशा, अंतरदशा, ये सब इंसान को सबसे ज्यादा प्रभावित करती है। यूं मानो कि हर कुछ दिनों में उसका न्याय होता रहता है। जब जब जिंदगी में शनिदेव आएंगे उसका न्याय प्रक्रिया चलती रहती है। इसलिए गलती की है तो निश्चित तौर पे यहीं पर हमको भुगतनी होती है। यही शनिदेव महाजज के रूप में, यानी एक न्यायाधीश के रूप में हमारी जिंदगी में काम करते हैं। राहु और केतु दोनों 18-18 महीने के लिए आपकी जिंदगी के अंदर ये भ्रमण करते हुए अलग-अलग राशियों में परिवर्तित हो रहे, अलग-अलग राशियों में चलते हैं। तो ये तो ही दोस्तों इन ग्रहों की बात। अब इनसे हम क्या समझेंगे, तो बहुत सिंपल सा एक कैलकुलेशन लेके चलूंगा मैं, ज्यादा नहीं, और उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो इतनी सटीक कैलकुलेशन है, अगर आपने इसको देखना सीख लिया। हम बात करेंगे यहां पर सिर्फ सूर्य की। एक कैलकुलेशन आपको मैं यहां बता दूं जो कि हमारे समाज में सबसे बड़ा पर्व भी है और महत्वपूर्ण पर्व भी है, मकर संक्रांति। अब दोस्तों मकर संक्रांति को ही क्यों मैंने लिया, तो उसके पीछे आप रीजन देखेंगे। आप सभी जानते हैं 14 जनवरी को यह संक्रांति का त्योहार मनाया जाता है।
तो इस 14 जनवरी से संक्रांति है, इसका क्या मतलब हुआ? इस दिन सूर्यदेव प्रवेश करते हैं 10वीं राशि यानी कि मकर राशि में। तो तारीख नोट कर लेते हैं हम, 14 जनवरी 10वीं राशि में प्रवेश, 14 फरवरी 11वीं राशि में प्रवेश, 14 मार्च 12वीं राशि में प्रवेश। तो इस कुंडली अनुसार अगर मैं ये देखूं कि सूर्यदेव 12वीं राशि में बैठे हैं और 20 डिग्री चल चुके हैं, यानी 14 तारीख में अगर हम इसी कैलकुलेशन को लेकर चलते हैं तो 10वीं, 11वीं, 12वीं ऐसे आप करते करते 14 तारीख जोड़ते जाइए हर महीने की, एक दो दिन आगे पीछे हो सकता है, लेकिन वापस घूम करके 14 जनवरी को सूर्यदेव इसी 10वीं राशि में आ जाएंगे। किसी में 14 हो सकती है, किसी में 13 हो सकती है, किसी में 15, 16, 17 तक भी जा सकती है, क्योंकि कई कई महीनों में 31, 30, 28 महीने, 28 का दिन भी होता है, इसलिए ये कैलकुलेशन वहां पर थोड़ी चेंज मिलती है। लेकिन एक एवरेज जनरल कैलकुलेशन हम पकड़ के चल रहे हैं तो ये स्थिति आपको देखने को मिलेगी। तो हमें तो तीसरे पॉइंट पर ही ये चीज मिलेगी कि सूर्यदेव 12वीं राशि में है, तो निश्चित तौर पर इसका जन्म 14 मार्च के बाद का है। अब 14 मार्च के बाद का तो जन्म हो गया, लेकिन 20 डिग्री है, तो सूर्यदेव 30 डिग्री के घर को पार करने में 30 दिन लगाते हैं, तो निश्चित हो गया कि 1 डिग्री का एक दिन हो गया इनके लिए। तो आप 14 तारीख प्लस 20 दिन जोड़ दीजिए, तो ये बनती है लगभग 4 मार्च, 14 मार्च से 20 दिन जोड़ेंगे तो 4 अप्रैल या 2 से लेके 5 अप्रैल के बीच का एक कैलकुलेशन हम निकाल लेते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये सब बातें मैं जो बता रहा हूं वो समझ आ रही होगी। बहुत सिंपल सी बात है, सिर्फ सूर्य को देखना सर्वप्रथम। दूसरे नंबर पे क्या देखना है वो अभी हम चेक करते हैं। अब इनसे मेरी बात हुई तो इन्होंने मुझे बताई, मतलब मैंने पूछा लगभग डेट ऑफ बर्थ क्या है आपकी, तो इन्होंने मुझे कहा सर 1-2 साल छोटा हूं, बड़ा हो सकता हूं मैं, कुछ भी हो सकती है। फिर भी मैंने कहा जो भी आपको आइडिया है वो मुझे बताइए। तो इन्होंने मुझे बताया 18/10/89, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले अब आपको मैं उस ऐप की मदद से ये सारी चीजें क्लियर करके बताता हूं कि आखिर क्या स्थिति हो सकती है। तो लीजिए ऐप खोल लेते हैं। ये एस्ट्रोसेज नाम का ऐप आपको अपनी कुंडली में खोलना है, अपने मोबाइल में खोलना है। तो ये आपके सामने इस तरह से पेज आएगा। कुंडली अगर इंस्टॉल नहीं किया तो कर लीजिए, ये आपके काम आने वाला है। जो लोग सीख रहे हैं उनके लिए, बाकी जो लोग जानते नहीं है उनके लिए इनका इसका कोई मतलब नहीं रहेगा, सिर्फ एक नॉर्मल ऐप की जैसे है। तो ये कुंडली में आप क्लिक करेंगे, अगर हम इनका नाम डाल देते हैं, मान लीजिए Sharma ji, S H A R M A Sharma ji, इसको आप इंग्लिश जरूर कर लीजिए क्योंकि यहाँ जो वर्ड्स आएंगे आपके लिए काफी काम के आएंगे। अब इन्होंने जन्म समय तो मुझे बता, जन्म दिनांक बता दी और साथ ही बता दिया कि भाई मैं मेरठ का जन्म लिया हूं, मेरठ में मेरा जन्म हुआ है। ठीक है, हमें दो चीजें मिल गई है। ये मेरठ, ये मेरठ हमने ले लिया, मैंने ऑलरेडी टाइप किया हुआ है, इनकी कुंडली बन चुकी है इसलिए तो ये आपके इस तरह से आ जाए। अब बच रहा है ये वाली कैलकुलेशन। अब इसके अंदर बड़ी मुश्किल है कि अब क्या करना है। तो एक जो इन्होंने समय बताया है, डेट बताई है अट्ठारह दस नवासी, ये अट्ठारह और ये आपके सामने ये अक्टूबर और ये वन नाइन एट नाइन, ये इन्होंने मुझे बताया। समय हम ऐसे ही रहने देते हैं क्योंकि अभी बना रहे हैं, समय का पता नहीं है, तो यही समय चलने दीजिए। ठीक है, शर्मा जी हो गए अट्ठारह अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी, बारह बज के सत्रह मिनट अभी का टाइम, और मेरठ। ये चेक कर लेते हैं इस कुंडली को क्या आती है। तो दोस्तों आप देखिए नवे लगन की कुंडली आ गई और साथ में छह बारह और ये सारे घर जो है अपनी जगह पर बिल्कुल नजर आ रहे हैं, लेकिन क्या मैच कर रही है ये कुंडली? बिल्कुल भी तो एक परसेंट भी ये मैच नहीं कर रही। शुक्र यहां है जबकि ये यहां होने चाहिए, ये यहां है जबकि ये सारी चीजें यहां होनी चाहिए। अच्छा, मुश्किल चीज क्या है इसमें हम ये देख लेते हैं। शनि, अब आपको दो साल का जो गैप है या तीन साल का जो गैप है वो उससे बहुत आसानी से पता चल जाएगा। अगर यहां शनि को आप देख रहे हैं आठवें नंबर राशि में, तो निश्चित तौर पर यहां शनि नौवें नंबर पर लिखे हुए हैं, यानी ये जो समय बताया गया है अट्ठारह दस नवासी, ये निश्चित तौर पर दो साल, एक साल या ढाई साल कम से कम का अंतर इसमें बताया गया। देखिए इन्होंने एक अच्छी बात यह है कि इनकी कुंडली में ये राशियां लिखी हुई है, राशियों के सॉरी ग्रहों के साथ उनकी डिग्रियां लिखी हुई है। तो आठवीं राशि में शनि सत्ताईस डिग्री के हैं। अब ये सत्ताईस डिग्री के और यहां हमारे शनि को आप देखें तो शनि चौदह डिग्री के हैं, यानी कि सत्तर तीन और सत्रह, तीन और चौदह, सत्रह डिग्री का अंतर आ गया। लगभग डेढ़ साल निश्चित तौर पर यह समय बैक होना चाहिए। अब ये जो बैक होना चाहिए तो इसके लिए सटीक कैलकुलेशन क्या करें, तो हम इस समय को दो साल पहले ले जाते हैं। ठीक है, अब दो साल पहले ले जाने का क्या मतलब होता है, नवासी का ये बर्थ है और शनि आठवीं में है यहां पर, तो नवीं में यहां आ रहे हैं, तो इससे दो साल पहले करते हैं, तो हम इसी समय को 89 को 87 में बदल लेते हैं। लेकिन आप एक मजे की बात देखिए, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि हर हाल में इनका जन्म अप्रैल महीने का है, तो इसी तारीख में मैं क्या चेंज कर रहा हूं, अठारह तो यूं का यूं रहने देता हूं, अठारह भी नहीं, यहाँ चार करना है हमको, या पांच कर देते हैं मान लीजिए, चलिए पांच तारीख कर देते हैं, और पांच तारीख के बाद में ये इनका जो टाइम आ गया है वो अप्रैल का महीना आ गया, क्योंकि यहाँ मार्च तक तुम पहुंच ही गए थे बारहवीं में, और उसके बाद बीस दिन जोड़े तो चार अप्रैल, ये तो निश्चित है। सन कौन सा है ये पता लगाना है, तो यहाँ सन से भी पता चल रहा है कि ये आठवीं राशि में बैक जा रहे हैं, तो बैक जाने का मतलब सत्तासी। अब इसको चेक कर लेते हैं। पांच अप्रैल उन्नीस सौ सत्तासी मैंने पहले नंबर पर डाला है, मैं यहां आपके लिए लिख लेता हूं पांच चार सत्तासी। अब इसमें क्या स्थिति बनती है, समय वही रहने दिया है बारह सत्रह। हमें सबसे पहले लगन चाहिए, अगर हमारा लगन आ जाएगा तो लगन वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए जी, बहुत खुशी की बात है, लगन भी आ गया। तीन नंबर का ही लगन इसके अंदर है, यानी वर्तमान समय में हम देख रहे हैं, इसी समय में ये वीडियो बना रहा हूं, तो आप मान के चलिए तीसरा नंबर लगन आ गया। लगन की मैचिंग हमारी यहां पर हो चुकी है। यानी, और आप ये भी जानते होंगे कि हर लगन जो है दो घंटे के लगभग का एक लगन होता है, यानी इस समय से आगे पीछे एक घंटा आगे पीछे ये लग्न हो सकता है। या लग्न कैसे निकालते हैं वो भी मैं आपको बताता हूं। लग्न की बहुत आसानी से एक सेटिंग है जिसको आप चेक कर सकते हैं। यहां आपको लग्न पे क्लिक करना है और ये आपको ग्रह स्थिति देखनी है बस खाली। तो आप देखेंगे लग्न उनतीस पॉइंट बयालीस, यानी एक मिनट बाद में लग्न बदलने वाला है, तीस डिग्री हो जाएंगे। तो इस समय से जो हमने बारह सत्रह डाला है, इससे आपको दो घंटे यानी कि दस बज के सत्रह ए एम से ये पी एम, इन दो घंटों के बीच में आपकी ये कैलकुलेशन बैठ जाएगी। यानी इसी बीच के अंदर इस इंसान का जन्म हुआ है। तीसरा लगन आ गया, लेकिन हम बात कर रहे थे अभी हमारे ग्रहों की, तो चंद्रमा यहां है और चंद्रमा यहां है, तो यहां इसका मतलब हो गया चंद्रमा एक दिन दो दिन आगे बढ़ चुके हैं, क्योंकि आप डिग्री देखें नौ डिग्री और यहां सत्ताईस डिग्री, निश्चित तौर पर एक दिन आगे बढ़ गए हैं। तो अब हमें कुछ और देखने की जरूरत ही नहीं है। बाकी ग्रहों को आप चेक कर लीजिए, सूर्य गुरु राहु, सूर्य गुरु राहु तीनों ठीक है, बुध शुक्र ये भी ठीक है, शनि अपनी जगह पर आ गए, लगभग सारी कुंडली मैच कर गई है। आइए बैक होते हैं। ये बैक होने पर मैं अगर इसको एक दिन बैक कर देता हूं तो ये चार तारीख अगर मैं डालता हूं तो चार तारीख पर क्या स्थिति बनती है। तो दोस्तों ये चार तारीख पर बनी है कुंडली की स्थिति तीन, और मंगल चंद्र, मंगल चंद्र, सूर्य गुरु राहु बिल्कुल ठीक है, क्योंकि बदलाव यहां सिर्फ चंद्र में ही आएगा, क्योंकि चंद्र फास्ट बदलते हैं, एक दिन दो दिन की कैलकुलेशन उन्हीं को बैठेगी। ये शनि यहां आ गए, बुध शुक्र यहां आ गए, बुध शुक्र यहां आ गए, सब कुछ लगभग बराबर है हमारी कुंडली में। अब हम इसकी लगन की स्थिति देख लेते हैं कि लगन वाकई में क्या है। तो लगन अट्ठाईस पॉइंट इक्यावन, यानी निश्चित हो गया बारह तेईस का मतलब हो गया लगभग बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर के दस बज के पच्चीस मिनट, यानी दस पच्चीस से बारह पच्चीस ए एम टू ये पी एम, ये दो घंटे के बीच में इनका जन्म है। अब हम जब यहां तक पहुंच गए हैं, अब जब हम यहां तक पहुंच गए हैं तो निश्चित है हमारी जो कैलकुलेशन आनी चाहिए वो पूरी तरह से आ चुकी है। अब हम इसको ड्रॉ कर ले, मतलब लिख लेते हैं। तो लीजिए, मैंने ऊपर डिटेल आती है इनकी, आप जानते ही हैं, यहाँ नाम पता सब कुछ लिखा होता है, और इसके अलावा तीन छह नौ सारी ग्रहों की डिग्रियां चेक करते हुए अब मैं आपको इससे मिलान करवा दूं तो आप स्वयं देख लेंगे कि ये कुंडली और ये कुंडली में अब कोई अंतर नहीं दिखेगा आपको।
तो ये दोस्तों इनकी कुंडली यहाँ और ये इनकी कुंडली यहाँ, सारी चीजें लगभग बराबर आ गई है। अच्छी बात यह थी कि इसमें डिग्रियां थी, इसलिए हमें बिल्कुल सटीक जानकारी मिल गई। बल्कि ये जो दो घंटे का अंतर है इसमें से आप अपने हिसाब से मान लीजिए कि कैसे है, बाकी चलित वगैरह देख करके बाकी सारी चीजें मैनेज कर सकते हैं कि इन दो घंटों के बीच में हमारा जन्म हुआ है। और चूंकि सारी स्थितियां स्पष्ट है इसलिए अब कहीं से भी कोई डाउट नहीं कि इनका जन्म माना जाएगा चार चार एट्टी सेवन, और अगर मैं टाइम इसके बीच का मान लूं दस पच्चीस से बारह पच्चीस का मतलब, तो लगभग ग्यारह तीस का ये जन्म मान लिया जाए। बाकी सारी कैलकुलेशन तो है ही, नाम इनका है, मेरठ का जन्म हो गया, तो यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमको चाहिए होती है। तो ये सारी कैलकुलेशन दोस्तों इस तरह से निकलती है। तो उम्मीद करता हूं आज की जानकारी आपको समझ आ गई होगी। अगर ऐसी पुरानी कुंडली हमारे पास है जिसमें जन्म या टाइम या वो जो टिपिकल हिंदी लिखी होती है जो कई बार हम समझ नहीं पाते हैं और ना ही आसपास हमारे कोई ऐसा होता है जो उसे समझ पाता है, तो उससे बचने के लिए सबसे बेस्ट है कि आप ये सब कुछ आसानी से समझ जाएं। बहुत आसानी से आपको ये सारी चीजें समझ आ जाएगी। और जो आपको नक्षत्र की कैलकुलेशन दिखाई थी उसको भी आप स्वयं मैच कर लीजिए, वो भी आपको एकदम सटीक नजर आने वाली है। हर ग्रह, हर नक्षत्र, हर कैलकुलेशन बिल्कुल बराबर बैठी, क्योंकि ये वेरी इंपॉर्टेंट। ये मिल गया तो निश्चित मान के चलिए फिर सारी चीजें आपको ऑटोमेटिकली मिल जाएगी। तो दोस्तों कैसा लगता है आज हमारा चैप्टर? चैप्टर हमारे एक सौ तिरपन चैप्टर इसी के साथ में पूरे हो गए हैं। आगे सिलसिला रुकेगा नहीं और अभी बढ़ता जाएगा, क्योंकि ज्योतिष विज्ञान है, एक बड़ा समंदर है। रोज नए मोती, रोज नए कुछ न कुछ खजाने निकलते हैं आप लोगों के माध्यम से ही, और वो आपको वापस देना मेरा फर्ज बनता है। इसीलिए ये एक जानकारी आज जब एग्जाम्पल आया तो वो मैंने आपके लिए यूं का यूं इसे बना दिया। तो दोस्तों कैसा लगता है वीडियो जरूर बताइएगा। लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्रिप्शन का सिलसिला जो आपने जारी रखा हुआ है उसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आज मैंने आपको समझाया, सिर्फ सूर्य को देख लीजिए महीने पर पहुंच जाएंगे, और चंद्रमा को देख लीजिए निश्चित तौर पर दिन तक पहुंच जाएंगे। इसके अलावा कोई खास देखने की जरूरत नहीं। बाकी शनि आपको दो साल के डिफरेंस में दिख ही जाएंगे। शनि, चंद्र, सूर्य, गुरु भी अपनी जगह पर इंपॉर्टेंट है, लेकिन सूर्य अगर दिख गए तो आप बिल्कुल नजदीक तक पहुंच जाएंगे, और चंद्रमा तो है ही। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.